तो हेलो एंड welcome दोस्तों, आप देख रहे हैं Android junction यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ना कि आप किस तरह से यहाँ पे यदि आपके पास वी आई की सिम है वोडाफोन आइडिया की और बार बार flash message display पर शो होता है तो हम इसको कैसे बंद करेंगे, क्या तरीका होता है, इसी के बारे में हम आपसे बात करने वाले हैं। तो चलिए फिर इस वीडियो को हम करेंगे शुरू। वीडियो अच्छी लगे ना तो इस वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि रोजाना आपको इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियो आप लोगों के लिए लेकर मैं आया करता हूं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को हम कर लेते हैं शुरू। यहाँ पे तीन से चार तरीका मैं बताऊंगा, तीनों चारों तरीका आप फॉलो करिएगा, आपका ज़रूर से ज़रूर यहाँ पे flash message बंद कर दिया जाएगा। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, समझेंगे कैसे कैसे क्या है, हमें कुछ तरीका अपनाना है। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, आइए मैं आपको बताते हैं। आपको अपने फ़ोन से डायल करना है यहाँ पे एक नंबर, जो नंबर है स्टार स्टार एक सौ निन्यानवे हैच, यही लिख के डायल करना है। जैसे आप डायल करेंगे तो यहाँ पे प्रोसेसिंग होगा और आपके सामने ऐसा पेज आएगा। आपको नीचे यहाँ पे तीसरा नंबर पे है मैंने मैनेज अकाउंट, यहाँ पे इसमें तीन लिख कर आपको सेंड कर देना है। ठीक है, मैं सेंड कर दिया। अब देखिए एक्टिवेट बेस डीएक्टिवेट बेस, तो दो पे डीएक्टिवेट वाला है तो दो लिख के सेंड पे क्लिक कर देंगे। जैसे सेंड पे क्लिक करेंगे तो जितने भी यहाँ पे flash message वगैरह एक्टिवेट होते हैं हमारे डीएक्टिवेट हो जाते हैं। लेकिन फिर भी ना काम करे तो आपको क्या करना है, आई मैं बताता हूँ। ठीक है, आपको मैसेज बॉक्स में जाना है, स्टार्ट चैट पे यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना है, एक नंबर नोट करना है जो नंबर है वन डबल नाइन। ठीक है, इस नंबर पे हमें एक एसएमएस भेजना है, जो इसमें से वहाँ पे आपको लिखना है C A N, capital letter में लिखना है C A N space F L A S S H. ठीक है, ये लिख के आपको सेंड कर देना है। ठीक है, जैसे सेंड करेंगे तो सेंड पे क्लिक कर देंगे तो आपका flash message बंद कर दिया जाएगा। ठीक है, तो यदि फिर भी ना मिले तो आपको क्या करना है, आज मैं आपको बताता हूँ। हर एक कंपनियों के फ़ोन में ना यहाँ पे एक ऑप्शन दिया रहता है सिम टूल किट का, आपको उसमें चलना है। यदि ना मिले तो भी मैं बताऊँगा ऑप्शन कहाँ आपको मिलेगा। ठीक है, सभी में यहाँ पे टूल्स का एक ऑप्शन होता है सभी फ़ोन में, तो यहाँ पे टूल्स पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे एक ऑप्शन दीजिएगा सिम टूल किट का। ठीक है, इस सिम टूल किट पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद पहले पर फ्लैश आएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद एक्टिवेशन पर जाना है। एक्टिवेशन पर जाने के बाद डीएक्टिवेट करना है और ओके कर देना है। आपका flash message deactivate कर दिया जाएगा। देख सकते हैं हो भी गया। और यदि फिर भी ना हो तो आपको क्या करना है, अपने फ़ोन के सेटिंग वाले ऑप्शन पर जाना है। सेटिंग वाले ऑप्शन पर जाने के बाद नीचे के साइड आना है और नीचे आने के बाद बहुत सारे ऑप्शन दिखेंगे, कहीं ना कहीं आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा ऐप मैनेजमेंट का या ऐप्स का। इस पर सिंपल है आपको क्लिक करना है। ठीक है, तो इस पर आप जैसे क्लिक कर देंगे तो आपके सामने ऐसा पेज आ जाएगा। तो आपको अब चलना है ऐप सेटिंग में। ऐप सेटिंग में जाने के बाद आपकी सभी की सभी फ़ोन की एप्लीकेशन दिखा दी जाती हैं। यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है, सर्च एप्लीकेशन में लिख कर सिम टूल किट, ठीक है, एस आई, सॉरी यहाँ पे दूसरे पर क्लिक हो गया हमारा, यहाँ पे लिखना है एस I am, तो सिम टूल किट आएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद नोटिफिकेशन पर जाना है। नोटिफिकेशन पर जाने के बाद जो भी नोटिफिकेशन है इसको बंद कर देना है। अब वापस से आपके मोबाइल फ़ोन पर कोई flash message, कोई नोटिफिकेशन नहीं आने वाली है यहाँ पे वी आई के तरफ से जो flash message आता है। तो दोस्तों ये तरीका आप अपनाएगा, आपका ज़रूर वर्क करेगा, flash message बंद हो जाएगा, आपके डिस्प्ले पे अब कोई flash message नहीं आने, आने वाला, जो मैं तरीका यहाँ पे बताया हूँ। तो मिलते हैं दोस्तों किसी नए वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों।